Hello friend, study Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसा आप कह रहे थे कि सर इंपॉर्टेंट आर्टिकल का वीडियो बना दीजिए, तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल के टोटल जो है आपके 10 से 12 पार्ट बनेंगे और वो टोटल मैं कल सुबह मॉर्निंग 4 बजे तक, मतलब आज रात में पूरी वीडियो अपलोड हो जाएगी। आपको करना क्या है, आपको बस इतना करना है कि आपको एक भी पार्ट मिस नहीं करना है। अगर हम लोग कई वीडियो एक साथ अपलोड कर देते हैं तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे पार्ट मिस हो जाते हैं, जिससे आपको भी दिक्कत होती है और हमें भी दिक्कत होती है। तो आप कोशिश कीजिएगा कि कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा और सभी पार्ट पूरा शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और उसको अपने फेसबुक पेज पे शेयर जरूर कीजिएगा। बस आपको ये तीन काम करना है। मैं सारे जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल के वीडियो हैं वो अपलोड कर दूंगा। और एक तरह से ये polity का राज्य व्यवस्था का क्या है, क्रैश कोर्स की तरह से है। तो जितने भी पहले मैं आर्टिकल अपलोड कर दूंगा, फिर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो धीरे धीरे polity का अपलोड होता रहेगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए, सब पूरा ये बाइलिंगुअल वीडियो होंगे, ट्रिक के साथ होंगे, तो आप लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर ये चैनल आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हम जो देखिए आर्टिकल 1 2 3 4, ये बहुत सिंपल आर्टिकल है, इनको आप कहीं से देख लीजिए, मैं बता देता हूं। देखिए आर्टिकल 1 भारत एक राज्यों का समूह है बोला गया है। आर्टिकल 2 में भारत में नए क्षेत्रों को शामिल करना, जैसे आर्टिकल 2 में क्या है, भारत में हम नए क्षेत्र जो भी हैं वो शामिल कर सकते हैं। आर्टिकल 3 में राज्यों की बात किया गया है कि राज्यों का हम निर्माण कर सकते हैं, बदल सकते हैं या सीमा में परिवर्तन कर सकते हैं। और 4 में क्या है कि 2 और 3 में अगर चेंज करेंगे तो आर्टिकल 4 में अपने आप चेंज हो जाएगा। तो ये 1 2 3 4 थे। अब हम सीधे अपने मौलिक अधिकार Fundamental Rights में चलते हैं। Fundamental Rights से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है। तो टोटल जो है, जब संविधान बना था उस टाइम की मैं बात कर रहा हूं, जब संविधान बना था तो आपके टोटल कितने Fundamental Right थे, 7 थे। लेकिन आज की डेट में जो हमारा छठा Fundamental Right था, संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद 31, उसको चौवालीसवें 44 संविधान अधिनियम 1978 द्वारा हटा दिया गया। तो आइए देखते हैं। पहला हमारा Fundamental Right है राइट टू इक्वलिटी, समता का अधिकार। ये जो अनुच्छेद आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक कवर करता है। दूसरा राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, culture and educational right, Sanskrit और शिक्षा संबंधी अधिकार, और छठा क्या है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। देखिए अब हिंदी में देख लेते हैं। देखिए राइट टू इक्वलिटी क्या है, समानता का अधिकार, और ये अनुच्छेद 14 से 18 के बीच में आता है। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 के बीच में आता है। शोषण के विरुद्ध अधिकार 23-24 है आर्टिकल हमारा। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28 के बीच में है।
संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार 29 से 30 है और संवैधानिक उपचार जो है 32 है। तो आप इसको याद कैसे कर सकते हैं? इसको याद करने के लिए एक ट्रिक है जिसको आप रट लीजिए एकदम, मतलब आप ज्यादा नहीं केवल 10 बार उसको पढ़ लीजिए, आपके दिमाग में वो ट्रिक बढ़ जाएगा। देखिए, समता, स्वतंत्रता, शोषण, धर्म और संस्कृति, संवैधानिक उपचार, ये सब हैं मौलिक अधिकार। अब यहाँ से शिक्षा भी आप काट सकते हैं। क्या? समता, स्वतंत्रता, शोषण, धर्म और संस्कृत, संवैधानिक उपचार, ये सब हैं मौलिक अधिकार। तो ये मौलिक अधिकार हैं। अब हम देखेंगे किसके बारे में, समानता के अधिकार के बारे में, राइट टू इक्वलिटी के बारे में देखेंगे। और इसको हम एक ट्रिक से याद करेंगे। हिंदी की अलग ट्रिक है और इंग्लिश की अलग ट्रिक है। आइए देखते हैं, पहले सबके बारे में जान लेते हैं। देखिए, आपका राइट टू इक्वलिटी, समता का अधिकार जो है आर्टिकल 14 से 18 कवर करता है। आर्टिकल 14 से 18 के बीच में राइट टू इक्वलिटी के बारे में बताया गया है। तो आर्टिकल 14 में क्या बोला गया है? विधि के समक्ष समानता, इक्वलिटी बिफोर लॉ, मीन्स जो हमारा कानून बनाया गया उसके समक्ष जो है सब लोग समान है, न कोई नेता है, न कोई प्रधानमंत्री है, न कोई मुख्यमंत्री है, न कोई एक्टर है, न कोई एक्ट्रेस है, न कोई, सब लोग एक कॉमन मैन है, सब लोग एक जनता है। ये चीज, ये बात किसमें बोली गई? आर्टिकल 14 में, विधि के समक्ष समानता में, इक्वलिटी बिफोर लॉ में। आर्टिकल 15 में क्या बोला गया कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद प्रतिषेध। आर्टिकल 15 में जो है विभेद करना मीन्स किसी को provision of discrimination on ground of religion, caste, इन सब के बेस में। तो आपको क्या करना है, यहाँ से बस ये चीज याद रखना है, डिस्क्रिमिनेशन जो इंग्लिश में पढ़ते हैं उनको बस डिस्क्रिमिनेशन याद रखना बहुत अच्छी ट्रिक है, आप एकदम भूलेंगे नहीं, ठीक है। अब आर्टिकल 16 देखते हैं, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। लोक नियोजन means equality, equal opportunity in matter of public employment. ऐसा तो है नहीं, इसका भी एक तरह से वो कहते हैं अपवाद है। में ये कहा गया है कि जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट निकलती है, जो भी एसएससी का एग्जाम होता है या कोई भी बैंकिंग सेक्टर एग्जाम होता है, किसी को भी आरक्षण नहीं देना चाहिए। इसमें बोला गया कि आरक्षण निषेध है। आर्टिकल 17 देखते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे इसके क्लॉज बना के आरक्षण दिया गया है। अस्पृश्यता का अंत, एबोलाइशन ऑफ अनटचेबिलिटी, जो इंग्लिश में पढ़ते हैं वो अनटचेबिलिटी ध्यान रखेंगे। ये आर्टिकल नंबर क्या है आपका, 17 है। 18 देखते हैं, उपाधियों का अंत, एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, ये आर्टिकल नंबर 18 है। अब ट्रिक देख लेते हैं इसका जल्दी से याद करने के लिए क्या है। देखिए, जो इंग्लिश में पढ़ते हैं वो बस एक लाइन यहाँ पे याद कर सकते हैं, लॉ क्लियर ऑल डाउट। क्या? Law clear all doubt, law clear all doubt. इससे क्या हुआ, लॉ मीन्स क्या हुआ, आर्टिकल 14 विधि इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये आपका आर्टिकल 14 हो गया। अब इस डाउट को देखिए, क्लियर ऑल भुला जाइए। डी फॉर क्या हुआ, डिस्क्रिमिनेशन, आर्टिकल 15। ओ फॉर क्या हुआ, अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी के बारे में बात किया गया आर्टिकल 16। You for क्या हुआ? अनटचबिलिटी, अनटचबिलिटी के बारे में बात किया गया आर्टिकल के क्या हो गया? 17। बी यहाँ पे साइलेंट है और टी फॉर क्या हो गया? टाइटल, उपाधियों का अंत, आर्टिकल 18। तो ये आप क्या हो गया? लॉ क्लियर ऑल डाउट। तो आप लॉ से आर्टिकल 14 और बी को साइलेंट करके डाउट से पूरा 14 से 18 आपको बिल्कुल आराम से याद हो जाएगा। अब जो हिंदी स्टूडेंट वो देखें, उनके लिए ये एक लाइन है, विधि जाति सब एक समान, छूत अछूत उपाधि अंत। क्या? विधि जाति सब एक समान, छूत अछूत उपाधि अंत। आप इस लाइन को 10 बार ध्यान से देखिए, आपको याद हो जाएगा। देखिए विधि आर्टिकल 14 है जिसमें बोला गया है आर्टिकल 14 में विधि जाति के समझ समानता। जाति क्या है? आर्टिकल 15 जिसमें बोला गया जाति धर्म नस्ल से हम भेदभाव निषेध है। सब एक समान आर्टिकल 16 में बोला गया है सभी नागरिकों को एक समान अवसर देना चाहिए। छूत छुआछूत पे रोक लगाया गया किसमें? 17 में, तो छूत अछूत और उपाधियों का अंत कर दिया गया किसमें? आर्टिकल 18 में। तो ये लाइन आप याद कर लीजिए, विधि जाति सब एक समान, छूत अछूत उपाधि अंत। तो ये जो है आपका जो पहला था, पहला FUNDAMENTAL RIGHT था क्या? समता का अधिकार, आर्टिकल 14 से 18। तो ये था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दूसरा FUNDAMENTAL RIGHT स्वतंत्रता का अधिकार नए ट्रिक के साथ नेक्स्ट पार्ट में आप नेक्स्ट पार्ट यहां से इस आई बॉक्स के पास से पा सकते हैं, इस पर क्लिक कीजिए और ये सीधे आपको नेक्स्ट पार्ट पे ले जाएगा। आप यहां से भी पा सकते हैं नेक्स्ट पार्ट इस पॉइंट से।